नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। इंटर परीक्षा कॉपी का मूल्यांकन शुरू, बिहार सरकार करेगी बम्पर बहाली। स्मार्ट सिटी के तहत बिहार में होगा एडवांस सर्विलांस। बिहार में साइबर ठगों पर कसा जा रहा सिकंजा। कामरान अकमल ने इस भारतीय गेंदबाज पर लगाया गंभीर आरोप। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Medalist खिलाड़ी अब सीधे बनेंगे SDO और DSP. बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish kumar की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट बैठक में Nitish kumar के द्वारा बिहार के खिलाड़ियों के लिए एक बड़ा फैसला लिया गया है। बता दें कि अब बिहार के वैसे खिलाड़ी जो किसी भी नेशनल या इंटरनेशनल स्तर की खेल प्रतियोगिता में पदक जीत कर लाते हैं तो उन खिलाड़ियों को सीधे SDO और DSP जैसे राजपत्रित पदों पर नियुक्ति कर दी जाएगी। इसके साथ ही ऐसे खिलाड़ियों को गजटेड पदों के लिए योग्यता नहीं होने पर पांच साल का मौका भी दिया जाएगा। मालूम हो कि इससे जुड़ी प्रस्ताव पर बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish kumar के द्वारा अंतिम मुहर लगा दी गई है, यानी कि अब खेल से भी बिहार के युवा अपने भविष्य को पूरी तरह से सिक्योर कर सकते हैं। इंटर परीक्षा कॉपी का मूल्यांकन शुरू। बीते दिन से बिहार में इंटरमीडिएट वार्षिक परीक्षा 2023 की उत्तर पुस्तिका के मूल्यांकन की शुरुआत हो गई है। बता दें कि यह मूल्यांकन कार्य दो पालियों में चल रहा है, जिसमें से पहली पाली की शुरुआत 8 बजे पूर्वाह्न से शुरू होकर दोपहर 2 बजे तक चल रही है, तो वहीं दूसरी पाली का समय दोपहर 3:45 से शुरू होकर रात 9 बजे तक जारी रह रही है। मालूम हो कि यह मूल्यांकन कार्य 5 मार्च तक चलने वाला है। वहीं मूल्यांकन का कार्य सुचारू रूप से किया जा सके या कोई असामाजिक व अन्य कानूनी विरोधी व्यक्ति के द्वारा कोई बाधा उत्पन्न न की जा सके, इसके लिए केंद्र से 200 गज की दूरी तक धारा 144 लागू है। इसके, इसके साथ ही सुरक्षा के इंतजाम को देखते हुए 5 या 5 से अधिक व्यक्तियों का गैर कानूनी जमाव, कोई भी प्रदर्शन या हथियार लेकर चलने पर रोक लगाई गई है। बिहार सरकार करेगी बम्पर बहाली। बीते दिन मुख्यमंत्री Nitish kumar की अध्यक्षता में हुई कैबिनेट की बैठक में राज्य में बम्पर बहाली का रास्ता साफ कर दिया गया है। बता दें कि सरकार की ओर से बिहार में अलग अलग विभागों व संस्थानों में 510 पदों पर सृजन की स्वीकृति दे दी गई है। इसके साथ ही कैबिनेट ने राज्य के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक विद्यालयों में समावेशी शिक्षा के तहत विशेष आवश्यकता वाले विद्यार्थियों की शैक्षणिक गुणवत्ता में सुधार के लिए विभिन्न दिव्यांगता के प्रशिक्षित विशेष शिक्षकों के कुल दो सौ सत्तर पदों के सृजन को मंजूरी दी है। इसके अलावा बीते दिन आर्यभट्ट ज्ञान विश्वविद्यालय में शिक्षकों, पदाधिकारियों एवं कर्मचारियों के 201 पद सृजित किए गए हैं। Patna पहुंचे Bollywood के मशहूर सिंगर Yasir Desai. बीते दिन Bollywood के मशहूर सिंगर Yasir Desai बिहार की राजधानी Patna पहुंचे। दरअसल वह Patna के पीएमसीएच के अंठानवे स्थापना दिवस के मौके पर आयोजित मृदंग शो में अपने लाइव परफॉर्मेंस को लेकर Patna पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि उनका मन पसंदीदा गाना लॉलीपॉप लागेलू है और अगर उन्हें भोजपुरी गानों को गाने का मौका मिलता है तो वह जरूर गाएंगे। इसके साथ ही उन्होंने यह भी बताया कि उन्हें Patna आकर बहुत अच्छा लगा और अब तक वह तीन चार बार बिहार आ चुके हैं और यहाँ के लिट्टी चोखे का भी स्वाद ले चुके हैं, जो उन्हें काफी पसंद आया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि Yasir Desai ने दिल को करार आया, हुए बेचैन, आंखों में आंसू लेके दिल मांग रहा है, पल्लो लटके Makhana, जीने भी दे, ट्विस्ट कमरिया समेत कई गानों में अपना आवाज दिया है। Purnia rally में Nitish-Tejashwi का Makhana के माला से हुआ स्वागत। आज पूर्णिया के रंगभूमि मैदान में महागठबंधन की रैली की शुरुआत की गई, जहां महागठबंधन के समर्थकों का भारी जुटान देखने को मिला। बता दें कि इस रैली में सात घटक दलों के बड़े नेता एक साथ मंच पर देखने को मिले। वहीं इस रैली में मुख्यमंत्री Nitish kumar और उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव का स्वागत Makhana के माला से किया गया। इस दौरान बिहार सरकार के मंत्री व जदयू के कद्दावर नेता अशोक चौधरी ने मंच पर संबोधन के दौरान कहा कि महागठबंधन ने लोकसभा चुनाव 2024 की तैयारी का आगाज कर दिया है। उन्होंने कहा कि हम केंद्र में एनडीए को रोकेंगे। बता दें कि इस रैली को लेकर कार्यक्रम स्थल के बाहर का इलाका पूरी तरह झंडे और पोस्टर से पटा रहा। वहीं जगह जगह तोरण द्वार भी लगाए गए थे। Neha singh rathore Hospital में हुई एडमिट। यूपी में काबा गाने से फेमस हुई भोजपुरी लोक गायिका Neha singh rathore की मुश्किलें दिन प्रतिदिन बढ़ती जा रही है। बता दें कुछ दिन पहले यूपी पुलिस की ओर से Neha singh rathore को सात सवालों वाली नोटिस भेजी गई थी, जिसके बाद उनके पति हिमांशु से उनके कोचिंग संस्थान वालों ने इस्तीफा भी मांग लिया था। तो वहीं अब Neha singh rathore Hospital में भर्ती हो गई थी। दरअसल Neha singh rathore को इस पूरे घटनाक्रम से तनाव में आकर एंग्जाइटी अटैक आ गया था, जिस वजह से उन्हें दिल्ली के अस्पताल में भर्ती कराया गया था, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में करीब दो घंटे तक रखा गया और फिर उन्हें छुट्टी दे दी गई। इस बात की जानकारी खुद Neha singh rathore के द्वारा दी गई है। Bihar-UP के लोगों को मिला और दो जोड़ी special train. अगर आप भी Holi में अपने घर जाने की सोच रहे हैं लेकिन भीड़ होने की वजह से आपको ट्रेनों में टिकट नहीं मिल पा रही है तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि रेलवे की ओर से यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखते हुए दो और जोड़ी Holi special train के परिचालन का निर्णय लिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अभी तक रेलवे की ओर से यात्रियों के लिए चौबीस जोड़ी स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय ले लिया चुका है, जिसमें अब दो जोड़ी ट्रेन और शामिल हो गई है। बता दें कि जिन दो जोड़ी स्पेशल ट्रेनों के परिचालन का निर्णय लिया गया है उनमें गाड़ी संख्या शून्य दो दो पाँच शून्य स्लैश शून्य दो दो चार नौ Anand Vihar Patna Anand Vihar Gati Shakti superfast AC special express और गाड़ी संख्या शून्य नौ पाँच दो पाँच स्लैश शून्य नौ पाँच दो छह ओखा नहरालागुन ओखा special train शामिल है, जिनकी शुरुआत चार और सात मार्च से होने वाली है। स्मार्ट सिटी के तहत बिहार में होगा एडवांस सर्विलांस। बिहार के लोगों की परेशानियों में एक परेशानी ट्रैफिक व्यवस्था भी है, जिसे ठीक करने के लिए स्मार्ट सिटी के तहत बिहार में हाईटेक कैमरे लगाने की तैयारी चल रही है।
बता दें कि इस कैमरे की लगने से न केवल वाहनों पर नजर रखी जा सकेगी, बल्कि तेज गति से वाहन चलाना या नियम तोड़ने वाले वाहनों की पहचान कर उनका ऑटोमेटिक चालान भी काटा जा सकेगा। इस बात की जानकारी बीते दिन ट्रैफिक डीजी सुधांशु कुमार के द्वारा प्रेस वार्ता में दी गई। उन्होंने कहा कि इन कैमरों को उन नेशनल हाईवे पर भी लगाया जा रहा है जहां सर्वाधिक दुर्घटना होती है। इसके लिए एनएच को चिन्हित किया जा रहा है। वहीं कुछ एनएच पर वर्तमान में सिस्टम को लागू कर भी दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि अप्रैल महीने तक बिहार की राजधानी समेत भागलपुर, मुजफ्फरपुर और बिहार शरीफ में हाईटेक कैमरे लगा दिए जाएंगे। बिहार में साइबर ठगों पर कसा जा रहा शिकंजा। बिहार में साइबर अपराध से जुड़े मामले को बढ़ते देखते हुए साइबर अपराधियों पर नकेल कसने के लिए ईओयू यानी कि आर्थिक अपराध इकाई के द्वारा तकनीक का सहारा लिया जा रहा है। बता दें कि ईओयू की टीम के द्वारा अब तक बैंक अधिकारियों से संपर्क कर ऐसे पौने दो सौ से अधिक बैंक खातों को जब्त कर लिया गया है, जिसमें ठगी के बाद साइबर ठग रकम भेजते हैं। इसके साथ ही तेरह फरवरी को ईओयू की विशेष टीम और पुलिस अधिकारियों की टीम के द्वारा आधा दर्जन से अधिक जिलों में दबिश देकर उनतीस साइबर ठगों को गिरफ्तार किया गया है और साथ ही इन अपराधियों के पास से लैपटॉप, मोबाइल, एटीएम स्वाइप, सत्तर लोगों के डाटा और एक लाख पंद्रह हजार रुपए भी बरामद किए गए हैं। इसके अलावा अब तक टीम के द्वारा चार सौ सत्तर सिम कार्ड को निष्क्रिय कराया जा चुका है। मालूम हो कि पिछले दो वर्षों में राज्य भर से चौदह सौ से अधिक साइबर ठगों की गिरफ्तारी की जा चुकी है। Holi से पहले सरकार ने वकीलों की फीस में की बढ़ोतरी। विधि विभाग के द्वारा पत्र जारी कर यह जानकारी दी गई है कि पटना हाईकोर्ट और अन्य व्यवहार न्यायालय में सरकार की ओर से विधि पदाधिकारियों एवं अन्य वकीलों, सहायक वकीलों और निजी लिपिकों के फीस में राज्य सरकार के द्वारा बढ़ोतरी कर दी गई है। यानी कि अब हाईकोर्ट में नियुक्त महाधिवक्ता को पौने दो लाख रुपए महीना दिया जाएगा। वहीं राजकीय वकील को एक दशमलव चार शून्य लाख, सरकारी वकील और स्थायी सलाहकार को एक दशमलव दो शून्य लाख, अपर लोक अभियोजक और एससी एसटी केस के वकील को सत्तर हजार और सहायक लोक अभियोजन को साठ हजार रुपए महीना दिए जाएंगे। वहीं पटना हाईकोर्ट के द्वारा भी सरकार को निर्देश दिया गया था कि हाईकोर्ट से लेकर जिला कोर्ट के सरकारी वकीलों के फीस में बढ़ोतरी की जाए, जिसको लेकर फैसला मुख्य सचिव के साथ बैठक करने के बाद लिया जाएगा। बिहार सरकार ने डॉक्टरी की पढ़ाई की फी की तय। अगर आप भी उन लोगों में हैं जो मेडिकल कॉलेज में एडमिशन तो लेना चाहते हैं, लेकिन इसमें लगने वाले फी को देखकर अपने कदम पीछे कर लेते हैं, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि बिहार सरकार के द्वारा बिहार के प्राइवेट और सरकारी दोनों मेडिकल कॉलेजों के फी तय कर लिए गए हैं, यानी कि अब कोई भी कॉलेज अपने मन मुताबिक फी नहीं ले सकता। दरअसल बीते दिन केंद्र सरकार के फैसले के मुताबिक राज्य के सभी निजी चिकित्सा महाविद्यालय और डीम्ड विश्वविद्यालयों में एमबीबीएस और पीजी की पचास प्रतिशत सीटों पर नामांकन और ट्यूशन फीस समेत दूसरे शुल्क राज्य के सरकारी चिकित्सा महाविद्यालय के लिए निर्धारित शुल्क के बराबर रखने का फैसला लिया गया है। यानी कि अब एमबीबीएस की पढ़ाई सवा लाख में पूरी की जा सकती है, तो वहीं पीजी की पढ़ाई एक लाख से भी कम में की जा सकती है।
चिराग और मायावती पर अश्लील गाना गाकर बुरे फंसे प्रमोद प्रेमी। कुछ दिनों पहले ही राज्य सरकार के द्वारा राज्य में अश्लील गाने को लेकर कठोर कार्रवाई का आदेश पारित किया गया था, लेकिन इसी बीच भोजपुरी सिंगर प्रमोद प्रेमी एवं गीतकार मनीष गौरी के द्वारा इस नियम की अवहेलना करते हुए Holi के मौके पर गाने के माध्यम से राजनेताओं को अपमानित कर दिया गया, जिसके बाद इन दोनों कलाकारों को देश के दिग्गज नेताओं का नाम लेकर अश्लील गीत गाने के मामले में आरा के सदर एएसपी हिमांशु के द्वारा एफआईआर दर्ज करने का आदेश दिया गया। बताया जा रहा है कि प्रमोद प्रेमी द्वारा सोशल मीडिया पर एक गीत जारी किया गया था, जिसमें उन्होंने गीत के माध्यम से बसपा नेत्री मायावती एवं लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान समेत कई अन्य राजनेताओं के लिए अपमानजनक शब्दों का उपयोग किया है, जिसके बाद इस गीत को लेकर लोजपा रामविलास के जिलाध्यक्ष राजेश्वर पासवान एवं बहुजन समाज पार्टी के जिलाध्यक्ष रविंद्र कुमार के द्वारा दोनों कलाकारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई करने की मांग भोजपुर एसपी से की थी। पोस्टर में मोदी को राम और अमित शाह को हनुमान दिखाने पर आरजेडी का तंज। आज गृह मंत्री अमित शाह Patna आए हैं। वहीं उनके आगमन को लेकर बीजेपी कार्यकर्ताओं के द्वारा एक पोस्टर लगाया गया है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को राम दिखाया गया, तो वहीं अमित शाह को इस पोस्टर में हनुमान दिखाया गया है। जिसके बाद इस पोस्टर को लेकर आरजेडी प्रवक्ता मृत्युंजय तिवारी के द्वारा तंज कसते हुए कहा गया है कि अगर बीजेपी के द्वारा एक तरह की पोस्टर जारी की जाती है तो कहीं न कहीं यह भगवान राम का अपमान है। उन्होंने कहा कि अब बीजेपी की लंका पूरी तरह समाप्त होने वाली है और अगले चुनाव में उन्हें पता चल जाएगा कि धर्म के नाम पर जो वह राजनीति कर रहे हैं उससे भारत की जनता स्वीकार नहीं करती। यह सब ढोंग बीजेपी का है जो जल्द ही खत्म होने वाला है। बीजेपी के द्वारा जिस रामराज की बात की जाती है वैसा इस देश में कुछ नहीं दिख रहा है। कामरान अकमल ने इस भारतीय गेंदबाज पर लगाया गंभीर आरोप। पाकिस्तानी टीम के पूर्व खिलाड़ी कामरान अकमल के द्वारा साल 2009 और 2012 का एक किस्सा याद कर भारतीय तेज गेंदबाज ईशांत शर्मा और ओपनिंग बल्लेबाज गौतम गंभीर पर आरोप लगाया गया। दरअसल हाल ही में कामरान अकमल ने एक YouTube channel Nadir Ali podcast के जरिए 2009 में भारत और पाकिस्तान के बीच हुए मुकाबले को याद करते हुए कहा कि एक गलतफहमी के कारण गौतम गंभीर उनसे मैदान पर भिड़ गए थे। दरअसल उस दौरान सईद अजमल गेंदबाजी कर रहे थे और मैं विकेट के पीछे से गेंद को पकड़ने के बाद कैच की अपील कर रहा था, जिसे अंपायर ने नकार दिया था। जिसके बाद गंभीर ने मजाकिया अंदाज में कुछ कहा, लेकिन मुझे याद है उन्होंने कोई अपशब्द नहीं कहा था। यदि मैं गलत नहीं हूं तो उन्होंने मुझसे कुछ नहीं कहा, लेकिन मुझे ऐसा लगा था कि उन्होंने मुझसे ही कुछ कहा है। इसके साथ ही उन्होंने 2012 का किस्सा याद कर कहा कि 2012 में भारत के खिलाफ सीरीज के दौरान एक मुकाबले में मुझे ईशांत शर्मा ने गाली दी थी, जिस पर मैंने भी अपनी प्रतिक्रिया दी थी। हालांकि उस दौरान महेंद्र सिंह धोनी भारतीय टीम के कप्तान थे, तो उन्होंने और सुरेश रैना ने मामले को संभाल लिया था।
जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी शनिवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी Patna में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर है। बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपए प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है मोटू रंगीला, मृत्युंजय कुमार, रंजीत मिश्रा, कविता कुमारी, रविशंकर, बाबूलाल मरांडी, कुमारी संजना, महमूद अंसारी, मोहम्मद शकीर हुसैन, शंकर मुखिया, कन्हैया कुमार, कमलेश शर्मा, नुसरत बनो, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, मोहम्मद नौशद राजा। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार अश्लील गानों के रोकथाम को लेकर सरकार की ओर से क्या-क्या कदम उठाने चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।